जब आदनिय राश्पती जी हम सब को संभुववित करने ले आई और जिस गवरव और सम्मान के साथ संगोल पूरे प्रोसेशन का लेख्रूप प्रोसेशन का लेख्रूप करने और हम सब उसके पीशे-फीचे चल रहे थे नए सदन में ये नई परंपरा भारत के आजहादी के उस पवित्र पल का पतिविम जब साक्षी बनता है तो लोगतुंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाते हैं ये प्रचतर्वा गणतंत्र दिवस इसके बाद संस्वत का नया भवन संगोल की अगुआई यह सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था मैं जब वहां से पूरे कारकम को मैं भाजेदारी कर रहा था यहां से तो उतना हमें भव्रता नजर नहीं आती है लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा बनन उपस्थेति में उपराश्पति उपराश्पति जिवरार हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला विद्रश्य हमेशा हमेशा यहां यहां से जीन मानिय करीब सार्ट से जादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार प्रस्ताव पर अपने अपने विचार रखे हैं मैं विनम्दता के साथ अपने विचार व्यक्त करने वाले सभी अपने मानिय सांसद गर्ण का आभार व्यक्त करता हूँ मैं विशेश रुट से विपक्ष ने जो संकल्प लिया है उसकी सराहना करता हूँ उनके भाषन के एक एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है किनोंने लंबे अर्षे तक बहां रहने का संकल्प लिए आप कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे वैसे ही कई दसक तक वहां बैठने का आपका संकल्प और जनता जनार्दन तो इश्वर का रूप होती है और आप लोग जिस प्रकार से इन दिनों मेहनत कर रहे हैं मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जनता जनार्दन आपको जरूर आश्रवाद देगे और आप आप जिस उचाई पे हैं उससे भी अधिक उन्चाई पर जुरूर पहुंचेंगे और अगले चुनाओं में दर्शक गिसा में दिखेंगे इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या आपने आपने इनी चुजों को पचाया है आपने इनी चुजों को पचाया है आपने इनी चुजों को पार आपने इनी चुजों को पर आपने आपका कॉंचेंगे झाल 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 जादा समर्द्ध होंगे हमारा देश उतना ही समर्द्ध होगा उतना ही तेजी से समर्द्ध होगा और उन्होंने इन चार स्तंभों का उलेक करते भी है देश की नारी शक्ति, देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईब हैं और देश के हमारे किछान, हमारे मचवारे, हमारे प्रशुपाला को उनकी चर्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से, राष्ट के विख्सीद भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है, उसका स्पष्ट दिशानिरदेश आदरने रात्पदी ने कहा है अच्छा होता, हो सकता है आपके हाँ फिशन्मेन माइनोरिटी के नहो, हो सकता है आपके हाँ पशुपालग माइनोरिटी के नहो, हो सकता है किशान आपके हाँ माइनोरिटी के नहो, हो सकता है महलाए आपके हाँ माइनोरिटी में नहो, हो सकता है कि आपके हाँ युवाम में माइनोरिटी है क्या हो गया है दादा कि क्या देश के अन्व यूर जी के बात होती है समाज के सब वर्ग नहीं होते हैं क्या देश की नारी की बात होती है देश की सभी नारी नहीं होती है कब तक प्रुक्रों में सोचते रहोगे कब तक समाज को पाटते रहोगे सब सिमा करो सिमा करो बहुत तोड़ा देश को आधनी अद्दक जी अच्छा होता है कि जाते जाते तो कम से कम इस चर्चा के धर्मयान कुछ सकारात्मक बाते होती हैं कुछ सकारात्मक सुझाव आते हैं लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझ भार रहा है उसको बार बार दर्द होता कि यह दशा है उनकी कि सोचरी की मर्यादा एकनी है अधने देख जी नेता तो बदल के लेकिन टैप रिकरडर वही बज़ रही है वही बाते हैं कोई नई बात आती नहीं और पुरानी ढपली और पुराना राग भही चलता रहता है आपका चुनाव का वरस्ता थोड़ी महनत करते कुछ नया निकाल करके लाते जंता को जरा संदेश देपाते उसमें भी फेल गया आप चलिए यह भी मैं सिखाता हूँ आधर ने देख जी आज विपक्ष की जो हालत होगी ना इसकी सबसे दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाहित्व को निभाने में भी वे पुरी तरह विफल गए और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं इसलिए हर बार यह करते रहें कि और भी विपक्ष तेजस की लोग हैं उनको दबा दिया जाएं हाउस में कई यंग हमारे मानने सांसद गण हैं कुछ साभी उमंग भी हैं लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं उस चिंता में इस यंग जन्रेशं को मोका न मिले हाउस को ही चलने नहीं दिये गए अने एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्षान कर दिया है खुद का भी विपख्ष का भी सांसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता हूं कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपख्षी बहुत जरूरत है देश ने जितना परिवारवाद का खाम्याजा उठाया है और उसका खाम्याजा खुद कॉंग्रेस ने भी उठाया है अब अधिर बाबु की हालत हम देख रहे हैं वनना यह समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारवाद की सेवा तो कदी परती है आदमिया तक जी अब हालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिप्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही सिप्ट कर गए यह सब परिवारवाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्त बार बार लोग की दुकान ताला लगने की नौबरत आग़ी है और दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कहते हैं दुकान ठोलिए सब जगा पह पोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आएगा यहां हमारे दादा आपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैठ बैठे कॉमेंट कर रहे हैं परिवार बात की मैं जरा समझा देता हूं आपको ना जग महोद है मैं जरा समय ले रहा हूं आज हम किस परिवार बात की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधीक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवार बात नहीं कहा है हम परिवार बात की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को पात्विक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोगी करते हैं वो परिवार बात है न राजनाजी की कोई पुल्टिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित रही है लोग तंत्र में पार्टी अने एक परिवार के दस लोग राजनिति भाए कुछ नहीं है हम तो चाहते हैं नुजवान लोग आएँ हम भी चाहते हैं एह हैं इसकी चर्चा खरिये हमारे साथ आपके ताद मेरा भिशे नहीं है डेश के लोग तंत्र के लिए परिवार भादी राजनीती परिवारिक पार्टियों की राजनीती यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं उसको तो मैं स्वागत करूंगा देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आए स्वागत होंगे सवाल यह है कि परिवार ही पार्टिया चलाती है पक्ता है यह देश नहीं होगा दो उसका बेटा होगा यह नहीं होगा दो उसका बेटा होगा यह लोग तंतर का खत्रा है और इसलिए अच्छा हुआ दादा तैंक्यू यह विशे कभी बोलता नहीं जायत भोल दिया मेले आधरने अध्यक जी एक ही प्रोड़क को बार बार लॉंच करने का भरपूर प्यास हो रहा है अधेन अध्यक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांशाएं और उपलद्यां वो देख पाही नहीं नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तैयारी नहीं है और कॉंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डेवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं आतमंदिर्भार भारत कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं वोकल फॉर लोकल कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते एंग यह कोई मोदी पलग दिया नहीं यह देश कि आया इतनी नफरत कब तक पाले रखोगे और उसके कारण देश की सफलता हैं देश के एचुबेंट उसको भी कैंसिल करके आप बैठ गए आधे ने अधिक जी राश्पती जी ने विक्सिद भारत के रोडमेट पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा कीगे अर्थववस्ता की मुलभूत जो अधार है उसकर की बारीकी से चर्चा कीगे और भारत की मजबूत अर्थववस्ता को आज पुरी दुनिया सरा रही है पुरी दुनिया उससे प्रभावित है और जब विश्व संकर से गुजर रहा है तब तो उनको और ज्यादा अच्छा लगता है G20 समीट के इंदर सारे देश ने देखा है कि पुरा विश्व भारत के लिए क्या सोता है क्या कहता है और इन सारे दस साल के कारकाल के अनुभव के अधार पर आज की मजबूत अर्फिववस्ता को देखते हुए जिस तेज गती से भारत विकास कर रहा है उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विस्वात से कहता हूं और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे कम है आरत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक दाकत प्रिकांगा और यह मोदी की गारंटी है मांडिया देख जिए उनको पहले मोका नहीं दिया था गया सबको मोका दिया है ना आदर्णी अदर्ण जी जब हम जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ति बन कर जो उग्रेगे कहते हैं तो हमारे विपक्ष में बैटे कुछ साथी कैसा कुतर्ग देते हैं कैसा कुतर्ग देते हैं वो कहते हैं इसमें क्या है यह तो अपने आप हो जाएगा क्या कमाल है आप लोगों के मोधी का क्या है तो अपने आप हो जाएगे मैं जरा सरकार के भूमी का क्या होती है कि सदन के माध्यम से देश को और विशेस कर के देश के युवा मन को बताना चाहता हूं की होता कैसे हैं और सरकार की भूमी का प्या होती हैं अधिने अधर्ण जीन दस साल पहले 2014 में फरवरी महिने में जो इंट्रिम बजेट आया था उस समय कौन लोग बैटेते आपको तो मालूम है देश को भी मालूम है जो दस साल पहले इंट्रिम बजेट आया था उसे पेश करते सबाए उस समय के वित मंत्री ने जो कहा था नो उसको कोट कर रहा हूँ और एक एक शब्द बड़ा मुल्यवान है जी जब आप लोग कहते हैं नहीं कि तो अपने आप तीसरे नबर पर जा ही जाएगा ऐसा कहते हैं उनको जड़ा समझना चाहिए यह उन्होंने क्या कहा था I now wish to look forward and outline a vision for the future I now wish to look forward and outline a vision for the future आगे कहते हैं I wonder how many have noted the fact that India's economy in terms of the size of its GDP is the 11th largest in the world एने 2014 में ग्यारा नंबर पहुंचने पर क्या गवरोगान होता था आज पांच पर पहुंच गए और आपने क्या हो जाए अधर्य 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 जी आधर्य अधर्य जी अधर्य अधर्य जी में आगे पढ़ रहा हूं गोगई जी थैंक जी आपने अच्छा कहा हूं मैं आगे पढ़ रहा हूं ध्यान से सुनिये साथ जी ओ ध्यान से सुनिये उन्होंने कहा था इस दी 11th largest in the world बड़ा गवरोग का बागत there are great things in the store हागे वो कह रहा है there are great things in store फिर आगे कहते हैं there is a well argued view that in the next three decades in the next three decades India's nominal GDP will take the country to the third rank after the US and China उस समय के ब्रह्मान के बड़े अर्थसात्री कह रहे थे हैं कि तीसरे नंबर पर तीस साल में हम पहुंच जाएंगे तीस साल और फिर कहा थे ये मेरा विजन जो मैं बहुत लोग है जो ये ख्याला में रहते हैं वो ब्रह्मान के सबसे बड़ी अर्थसात्री है ये लोग दोजार चौदा में कह रहे हैं और विजन क्या देखते हैं तीरे ट्वेंटी फॉर्टी फोर्ट एने दो हजार चवालीस तक तीसरी अर्थववस्ता की बात ये इनकी सोच ये इनकी मर्यादा सपना भी देखने का सामर्थे खोच चुके थे लोग संकल तो दूर की बात थी तीस साल का इंतजार करने लिए मेरे देश की युवा पीड़ी कोई कहकर गये थे लेकिर हम आज आपके सामने विश्वास से खड़े हैं इस पवित्र सदन में खड़े हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि तीस साल हम नहीं लगने देंगे यह मोदी की गैरंटी है मेरे तीसरे कारकान में देश दुनिया की तीसरी आर्टीक शक्ती पन जाएं कैसे लक्ष रखते हैं कि सोच कहां तक जाना थी दया आती है हुआ और आप लो ग्यारा नंबर बटाव कर रही हिए अब दिशान ये जी अधिन अगर फ्रट पंचने से अपको खुशी होती थी तो पांच नंबर पहुचने पर भी खुशी होती होनी चाहिए देश पांच नंबर पर पहुंचा आपको खुशी होनी चाहिए किस बिमारी में फसे पड़े हो आधनिया अध्यक जी वाजपा सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं हमारा होसला कितना बड़ा होता है वो आज पूरी दुनिया देख रही है राधनिय अध्यक जी एक कवां कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती है नव दिन चले अधाई कोस और मुझे लगता है कि यह कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशन तर देए कॉंग्रेस की सुस्तरफकार का कोई मुखाबला नहीं है अध्देश में आज देश में आज देश में आज देश में आज देश में जिस रप्तार से काम हो रहा है कॉंग्रेस सरकार इस रप्तार की कल्पना भी नहीं कर चाहिए अधनियद्दक जी अधनियद्दक जी शहरी गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए अधनियद्दक जी हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए और शहरी गरीबों के लिए असी लाग पके मकान शहरी गरीबों के लिए बने कॉंग्रेस अगर कॉंग्रेस की रफ्तार से घर बने होते तो क्या हुआ होता मैं इसका हिसाब लगाता हूं अगर कॉंग्रेस की जो रफ्तार थी उस प्रकार से चला होता है तो सो साल लगते इतना काम करना में सो साल लगते हैं पांच पीडिया घुजर जाती है आधने तिक जी दस वर्ष में चालीस हदार किलोमेटर रेलवे ट्रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार से देश चलता है इस काम को करने में असी साल लग जाते हैं एक प्रकार से चार पीडिया बुजर जाती है आधने रतिक जी हमने सत्रा क्रोड अधिक गैस कनेक्शन दिये हैं यह मैं दस साल का हिसाब दे रहा हूं अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और साट साल लग जाते तीन पीडियां दुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है आधने तक जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कवरेज चारीस परसंट से सो परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती है तो यह काम होते होते साट सत्तर साल और लगते हैं और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती है लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता है आधने तक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्षान हुआ है कॉंग्रेस ने देश के सामर्थे पर कभी भी विश्वास नहीं किया वे अपने आप को शासक मानते रहें और जनता जनारदन को हमेशा कबंतर आंखते गए छोटा आखते गए अधने देश के नागरीकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूं मैं नाम बोलते हूं उनको जरा चुबन होगी लेकिन पंद्रह अगस्त लाल की ले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूं लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूं नहरू जी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते हैं जितना की हिरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं यह नहीरू जी लाल के लिए से बोल रहे हैं यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौमें यह ना समझे कि वह कौमें कोई जादू से खुशाल हो गई वह मैनस से हुई हैं और अक्ड से हुई हैं यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि यानि नहरूजी यानि नहरूजी की भारतियों के प्रति सोच थी कि भारतिया आलसी है नहरूजी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कम अक्रे के लोग होते हैं और आदनी अद्दक जी इंद्राजी की सोच भी उससे ज्यादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल के लिए से लाल के लिए से 15 अगस को कहा था लाल के लिए से 15 अगस को इंद्राजी ने कहा था दुर्भाग्यवाश हमारी आदत यह है कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुर्ष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखतर के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस का एकडम सटी का आकलन होनों कि आप कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे उनके भी से ऐसे ही चो और आज भी आज भी वही सोच देखेने को मिलती है मानिया दग्जी कि मानिया दग्जी का विस्वाद हमेशां शुर्प परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले बानुमती का कुनबा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलो रहे करने लग गए कॉंग्रेस के लोगों ने नया नया मॉटर मेकेनिक का काम सिखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ग्याम तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूं है अलाइन्स का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया इनको अपने इस कुनवेव हैं अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो यह लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगेंगे आप कि आदेन्यतिक जी हमें कि देश के सामर्थे पर भरोसा है हमें लोगों की शक्ति पर भरोसा है आदेन्यतिक जी कि देश की जन्ता ने हमें जब पहली बार सेवा करने का आउसर दिया तो हमने पहले कारकाल में यूपिये के समय के जो गड्डे थे वो गड्डे भरने में हमारा कापी शमय और शक्ति लगी हम पहले कारकाल में वो गड्डे भरते रहे हमने दूसरे कारकाल में नए भारत की नीव रखी और तीसरे कारकाल में हम विक्सित भारत को है पहले कारकाल में हमने स्वच्च भारत उज्वलां आईश्मान भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसे प्रकार से सुगम में भारत बीजिटल इंडिया ऐसे कितने ही जनहित के कामों को अभियान का स्वरूप दे करके आगे बढ़ाए टैक्स व्यवस्ता आसान हो इसके लिए जीएस्टी जैसे निर्णा लिए और हमारे इन कामों को देख करके जनता ने भरपूर समर्थन दिया जनता ने बहुत आशिरवाद दिये पहले से भी ज्यादा आशिरवाद दिये और हम हमारा दूसरा कारकाल प्रारंब हुआ है दूसरा कारकाल संकल्पों और बच्चनों की पूर्ति का कारकाल रहा है जिम उपलब्दियों का देश लंबे समय से इंतिजार कर रहा था वो सारे काम हमने दूसरे कारकाल में पूरे होते देखें हम सबने हम सबने 370 खतम हुएते हुए देखा इनी मान्य सांसदों के आंखों के सामने और उनके बोड की ताकत से तिन सो सब्तर गया नारी शक्ति बंदन अधिनियम ये दूसरे कारकाल में तानुम बना अधिनिया देख जी अंतरिक से लेकर के ओलेंपिक तक ससत्र बलों से संसत्त तक नारी शक्ति के सामर्थ की गोंज़े लेकर ये नारी शक्ति के ससक्त करन को आज देश ने देखा है अधिनिया देख जी अतर से दक्षिन तक पूरब से पस्चिन तक लोगों ने बसकों से अटकी भटकी लटकी योजनाओ को समय बद्द तरीके से पूरे होते हुए 60 अंगरिजीशेसरान के पुरारे से दन्द प्रधान कनुणों में कोब होचे हम प्लीज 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 प्लीज.e माह ने सदक्षरगान सदन के नेता बोल रहां locked को प्रिज आप समझाए सदन के नेता बोल रहे हैं आपको मैंने सब को प्रियाद समय प्रियाद अउसर दिया था यह तरीका गलत है यहा मैं अदासा बनागे रखें प्ली बैटे बैटेवेशिंटिप नीकर एक को Weinरेट गॉप्लीड फिली नुद पिलेट ऑ만बरिडब्स नो नहां गैलत तरीका है गलत तरा नहीं फुर्दॉ नै बांड की हिसित केर्ड़ के दो यह तरीका है कि आपका कि आधनिय अध्यक्जी अंग्रेजी शाथन के पुराने कानून जो दंद प्रधान थे उन दंद प्रधानों के कानूनों से हट करके हमने न्याई सहीता तक प्रगती है हमारी सरकार ने सैक्ड़ ऐसे कानूनों को समाप्त किया जो अप्रासंगी हो गए ते ते सरकार ने कि चारीज हजार से जांदा कि कम्प्लाइंसिस खटम कर दिये हैं आधनिय द्यग जी भारत ने अम्रद भारत और नमोद भारत प्रेनों से बविश्य के उन्नति के सपने से आधनिय अध्य जी देश के गाउं गाउं ने देश के कोटी कोटी जनों ने और सेचुरेशन के पीछे कितनी महनत की जाती है उसके हग की चीज उसको मिले उसके दर्वाजे दस्तक दे करके देने का प्रयास देश पहली बार देख रहा है अधनिय जी भगवान राम अधनिय जी भगवान राम न सिर्थ अपने घर लोटे बलकि एक ऐसे मंदिर का निर्मान हुआ अधनिय जी अब हमारी सरकार का तीसरा कारकाल भी बहुत दूर नहीं है जादा से जादा सो सवा सो दिन बाती है और अपकी बार पुरा देश कह रहा है अपकी बार हरके जी भी कह रहे हैं लेकिन अद्धिक जी मैं आम तोर पर कि आंकड़े आंकड़े के चक्र में नहीं पड़ता हूं कि लेकिन मैं देख रहा हूं कि देश का मिजाच कि एंडिये को चार सो पार कर पाई के रहेगा लेकिन भारतिये जनता पार्टी को तीन सो सत्तर सीट अबस्य देगा पीजेपी को तीन सो सत्तर सीट और एंडिये को 400 पार सवा की कारवाई इस विशे की समात्तिक तो बढ़ा दी जाए हमारा तीसरा कारकाज बहुत बड़े फैंसलों का होगा मैंने लाल के लिए से कहा था और राम मंदीर प्रान पतिक्षा के समय भी मैंने उसको दोहराया था मैंने कहा था देश को अगले हजार वर्षों तक सम्रुद्ध और सिद्धी के शिखर पर देखना चाहिए कर दो तीसरा कारकाज अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नीव रखने का कारकाज कर देख जी ए मैं भारत वाच्चियों के लिए उनके भविश्य के लिए बहुत ही विश्वास से भड़ा हुआ है मेरा देश के 140 क्रोण नागिकों के सामर्थे पर अपार भरोसा है मेरा बहुत विश्वास है दस वर्षों में 25 क्रोड लोग गरीबी से बाहर आए यह सामर्थे जाता है अधनिया देख जी मैंने हमेशा कहा है कि गरीब को अगर साधन मिले गरीब को अगर साउसाधन मिले गरीब को अगर स्वाभिवान मिले तो हमारा गरीब गरीबी को परास्त करने का सामर्थ और हमने वो रास्ता चुना और मेरे गरीब भाईयों ने गरीबी को परास करके दिखाया और इसी सोच के साथ हमने गरीब को साधन दिये संसाधन दिये सम्मान दिया स्वाविमान दिया पचास करोड गरीबों के पास आज बैंक खाता है कब वो बैंक से गुदर नदी पाता है चार करोड गरीबों के पास पक्का घर है और उसके स्वाविमान को एक नया सामर्थ देता है ग्यारा करोड से अधिक परिवारों को पीने का शुद्ध जल पानी नल से बिलाएं पटपन करोड से अधिक गरीबों को आईशमान भारत काड मिला है भर में कोई भी बिमारी आ जाएं उस बिमारी के काम फिर से वो गरीबी के तरब लोड़कना जाएं उसको भरोसा है कितनी भी बिमारी क्यों आ जाएं मोदी बैठा है असी करोड लोगों को मुप्त अनाज की स्विधा दी दरी आधनी अधनी अध्यक जी मोदी ने उनको पूछा जीन को पहले कोई पूछता तक नहीं था देश में पहली बार रेहडी पट्री वाले साथ्यों के बारे में सोचा गया पीम स्वानी थी योजना से आज वो ब्याज के चक्कर से बहार निकले बैंक से पैसे लेकर अपने कारोबार को बढ़ा रहे देश में पहली बार हाथ का हुनर जिनका सामर्त हैं जो राश्च का निर्मान भी करते हैं ऐसे मेरे विश्व कर्मा साथ्यों के बारे में सोचा गया कि उनको अधुनिक पूर अधुनिक ट्रेनिंग पैसों की मदद विश्व एक मार्केट उनके लिए खुल जाए यह मेरे विश्व कर्मा भाईयों के लिए हमें क्या देश में पहली बाग पीवी टीजी यानि जन जातियों में भी अतीप पीछडे जो हमारे भाई बहने संख है हम दिलों से जुड़े हैं और इसलिए इसलिए पीवी टीजी जातियों के लिए पीएम जन्मन योजना बना करके उनके कल्यार का मिशन मोड़ में काम उठाया है इतना ही नहीं है जरहत के जो गाउं थे जिनको आखरी गाउं करके छोड़ दिया गया था हमने वह आखरी गाउं को पहला गाउं बना करके विकास की पूरी दिशा बदल जी मैं जब बार बार मिलेट्स की वकालत करता हूं मिलेट्स की दुनिया के अंदर जा करके चर्चा करता हूं जी ट्वेंटी के देशे को सा लोकों के सामने गर्व के साथ मिलेट्स प्रवस्ता हूं इसके प मैं में में किन इंडिया की बात करता हूं तब मैं करोड़ों ग्रहुद्यों लगुद्यों कुटिरुद्यों उससे जुड़े हुए मेरे लाखों परिवारों के साथ उनके कल्यान के लिए को आदेनियदेंजी खादी कांग्रेस पार्किन दोसको बुदा दिया सरकारों ने भुदा दिया आज मैं खादी के ताकत देने प्लता पुआ अगे बढ़ा हूं क्योंकि खादी के साथ हैंडलूं के साथ करोडों भूनकरों की जिंदगी लगी हैं तो उनके कल्यान को देख अधिनिय अधिक जी हमारी सरकार हर कौने में गरीबी को निकालने के लिए गरीब को समर्द्ध बनाने के लिए अनेक इबित प्रयासों को कर रही है चीन के लिए वोट बैंक ही था उनके लिए उनका कल्यान संभव नहीं था हमारे लिए उनका कल्यान राष्ट का कल्यान है और इसलिए हम उसी राष्टे पर चलते हैं कि अधियने द्रिक जी कॉंग्रेस पार्टी ने यूपिये सरकार ने ओस बीसी समुदाय के साथ भी कोई न्याय नहीं किया अन्याय किया इन लोगों ने ओबीसी नेताओं का अपमान करने में कोई कोर कसन नहीं छोड़ी है कुछ दिन पहले जब करपुरी ठाकोर जी को भारत रत ने दिया हमने वह सम्माद लेकिन याद करिए उस करपुरी ठाकोर अतीप पिछड़े सबाज से ओबीसी सबाज के उस महापुरुष के साथ क्या वहवार हुआ था किस प्रकार से उनके सब जुल्म गए 1970 में बिहार के मुख्यमंत्री बने उनको पत से हटाने के लिए कैसे कैसे खेल खेले गए थे उनकी सरकार अस्थिर करने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया था अधिने दिख जी कॉंग्रेस को अतीप पिछड़े वेक्ति बरदास्त नहीं हुआ था 1987 में जब कॉंग्रेस के पास पूरे देश में उनका जंडा फैरता था सत्ता ही सत्ता थी तब उन्होंने करपुरी ठाकुर को प्रती पस्कें वेता के रुपे स्विकार करने से बना कर दिया और कारण क्या दिया वो समिधान समिधान का सम्मान नहीं कर सकते जिस करपुरी ठाकुर ने पुरा जीवन लोग कंत्र के सिधानतों के लिए समिधान की मर्यादाओं के लिए खपा दिया उनका अपमान करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया था कि आधनिय अध्यक जी कि आधनिय अध्यक जी कॉंग्रेस के हमारे साथियों को आज कल इस पार बहुत चिंता जताते हैं कि कि सरकार में OBC कितने लोग हैं कितने पत्पर कहां उसके हिसाब किताब परते रहते हैं कि मैं हरान हूं उनको इतना सबसे बड़ा OBC नजनी आता है आधनिय अधिक जरा मैं यह दुनिया भर की चीजे करते हैं मैं कहना चाहता हूं यह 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 यूपीए के समय एक एक एक्स्ट्रा कॉंस्टिटूशनल बॉड़ी बनाई गई थी जिसके सामने सरकार की कुछ नहीं चलती थी नेशनल एडवाजिर कांसिल जरा कोई निकाल करके देखें इसमें क्या कोई भी सी था क्या जरा निकाल के देखिए इतने बड़ी बड़ी पावर्फुल पाड़ी बनाई थी और वो तो यह पाइंट कर रहे थे हादनिय अध्यक जी पिछले दर दस वर्सों में नारी शक्ति के ससक्तिकरण को लेकर के अनेक वीद कदम उठाए गया जाए नारी के नेत्रुक में समाज के ससक्तिकरण पर काम किया गया है अधनिय दिग जी अब देश की बेटी हिंदुस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां देश की बेटियों के लिए दरवाजे बंद हो आज हमारे देश की बेटियां फाइटर जैड भी उड़ा रही है और हमारे देश की सिमाओं को भी सुरक्षित रखली है अधनिय अध्यश मोदे ग्रामीन वबस्ता अर्थ वबस्ता हमारी है विमन सेल्फ एल्प ग्रूप दस करोड बहने जुड़ी है और आर्थिक गतिविती करते हैं और ग्रामीन अर्थ वबस्ता को वो नई ताकत दे रही है और मैंजे आज खुशी है इन प्रयासों का परणाम है कि आज करीब करीब एक करोण लगपती दीदी आज देश को ज़िए और जब मेरी उनसे बात होती है उनका जो आत्मी स्वाथ देखता हूं कि मरा पक्ता विश्वाथ हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं आने वाले हमारे कारकाल में तीन करोण लगपती दीदी हमारे देश के अंदर देखें आप कल्पना कर सकते गाहों के अर्थ ववस्ता को कितना बड़ाव हो जाएगा हमारे देश में बेटियों के समर्ण जो पहले सोच थी समाज की घर में गुश गई थी दिमाग में भी गुश गई थी आज वो सोच कितनी तीजी से बदल रहे हैं थोड़ा सा बारी किसे देखेंगे उदह में पता चलेगा कितना बड़ा सुखत बड़ावारा है पहले अगर बेटी का जन्म होता था चर्चा होती थी अरे खर्चा कैसे उठाएंगे उसको कैसे पढ़ाएंगे उसके आगे की जिंगी का एक प्रकार चे कोई बोज है इसी चर्चा ही हुआ करती थी आज बेटी पैदा होती है तो पूछा जाता है अरे सुकन्या समरुद्धी अकाउंट खुला के नहीं खुला पर लावारा आज जी पहले सवाल होता था प्रेगनेंट होने पर नौकरी नहीं कर पाओगे तहले ये बात होती थी प्रेगनेंट होने पर नौकरी नहीं कर पाओगे आज कहा जाता है 26 हपते की पेड़ लीव और बाद में भी अगर चाहिए मिलेगी ये बढ़ला होता है पहले समाज में सवाल होते थे कि महला होकर नौकरी क्यों करना चाहती हो क्या पत्री की सवाल होते थे आज आज लोग पूछ रहे हैं मडम आपका जो स्टार्ट अफ है न बहुत प्रगति कर रहा है क्या मुझे नौकरी मिले थी ये बढ़ला है हुआ है अगया था य॥ा एक जमाई था जब सवाल पूछा जाता था कि बेटी की उम्ठ भब रही arg शादी कब करोगी बेटी की उम्र बढ़ते रही है शादी कप करोगे आज पूशा जाता है बेटी परस्टनल और प्रोफेस्टनल दोनों कामों को संतुलिक कितना बढ़िया करती हो कैसे करती हो कि अधर्णिय अधर जी एक समय था घर में कहा जाता था कि घर के मालिक घर पर है कि नहीं है ऐसा पूछा जाते है घर के मुख्या को बलाईए ऐसा कहते थो आज कि किसी के घर जाते हैं तो घर महिला के नाम पर बिजली का बिल उसके नाम पर आता है पानी गय सब उसके नाम पर तो परिवायर के मुख्या की जगा आज मेरी मात आए बहुत यह बढ़लाव यह बढ़लाव अमरुतकाल में विट्सीद भारत का हमारा जो संकल्व हने है इसकी एक बहुत बड़ी शक्ति के रुपे उपरने वाला है और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूं आधर ने देखने होता है कि किसानों के लिए आंसु भाने की आदेद मैंने बहुत देखी है किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है कि देश ने देखा है कॉंग्रेस के समय कि कृष्वी के लिए कूल वार्सिक बजट होता था पच्छी सजार करोब है आधर ने देख जी हमारी सरकार का बजट है समाल लाग करोब है आधर ने देख जी कॉंग्रेस ने अपने दस सान के कारकाल में शांत लाग करोड उप्या का धान और गेहूं किसानों से खरीजा था हमने दस वर्ष में करीब अठारा लाग करोड का धान देख जेए कॉंग्रेस सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीजी नामक मात्र कभी कहीं की हो तो की हो हमने सवा लाग करोड उप्ये से विधिका तलहन और तिलहन की खरीजा है हमारे कॉंग्रेस ते साथियों ने पी-एम किसान सम्मान निदिकम मिला हुजाया और जब मैंने मेरी पहले टम में यह उजना शुरू की थी तो मुझे आद है कि जूठा नेरेटूब की जो फैशन चल पड़िये गाओं में जाके कहा जाता था कि देखिए यह मुदी के पैसे मत लेना यह चुनाव एक बार जीत गया तो सारे पैसे ब्याद समय तुम से वापिस बागेंगा ऐसा जूठ खला जाया था किसानों को इतना मुरग बनाने की कोशिश की गई थी आदनिये आदन असी हजार करोड रुपिये हमने देखिए पी एम फसल भी मा योजना तीस हजार रुपिया का प्रिमिया और उसके सामने देड़ लाग करोड रुपिया मेरे किसान भाई जादों को कॉंग्रेस ने अपने सासनकाल में कभी मी मच्वारे पशुपालक की तो नामों निशान नहीं टांके काम मैं, पहली बार इस देश में मच्वारों के लिए अलग मंत्रा रह बना पशुपालक को मच्वारों को किसान क्रेडिक कार दिया गया ताकि कम ब्याद से उसके बैंक से पैसा मिल सके तो अपना कारोबार बढ़ा सके किसानों और मचुवारों यह चिंता सिर्फ जानवरों के नहीं होती है जिन्दिके का महत्वपन हिस्सा है आर्थिक चक्र को चलाने में इन पश्वों के अभी बहुत बड़ी भूमिका होती है हमने फूट एंड माउट डिसीज उससे भारे पश्वों को बचाने के लिए पचांस करोर से ज्यादा ठीके लगाए है आज भारत में युगाओं के लिए जितने नए आउसर बने हैं कि पहले कभी नहीं बने है आज पूरी वोकेबलरी बदल गई है शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं मिलते थे वो बोल्चान के सहज दुनिया में शब्द आ चुके हैं आज चारों तरफ स्टार्ट अप्स की दुनिया है इनिकोंस चर्चा में है आज डिजिटल क्रियेटर्स एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे सामने है आज घीग एकोनोमी की चर्चा हो रही है यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वकेबलरी है यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए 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 परिवेश हैं नए पहचान है यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए आउसर बना रहे हैं 2014 से पहले डिजिटल एकोनोमी की साइज ना के बराबत बहुत ज्यादा उसकी तर्चा भी नहीं थी आज भारत दुनिया की डिजिटल एकोनोमी है अग्रणी लाखों युवां इससे जुड़े हैं और आने वाले समय में यह डिजिल इंडिया मुव्मेंट जो हैं वो देश के नौजवानों के लिए अनेक अवसर अनेक अनेक रोजगार अनेक अनेक प्रॉफेशन्स के लिए अवसर लेकर के अने वाला है आदमी अग्रणी आज भारत मेडिन इंडिया फोन दुनिया में पहुंच रहे हैं दुनिया में हम नंबर दो बन रहे हैं और एक तरफ सस्ता मोबाइल प्राप्त हुआ हैं और दूसरी तरफ सस्ता बेटा इन दोनों ने एक बहुत बड़ा रिवोलुशनल आया देश में और दुनिया में हम जिस कीमत पे आज हमारे नवजवानों को ये प्राप्त करवा रहे हैं सबसे कम कीमत प्रकरवा रहे हैं और वे कारण बना हैं हा अज बडिनिया भ्यान रिक रिकर्ड मैनुफेक्टरिंग रिकर्ड एक्पोर्ट जाब देश देख रहा है आदेणग जी ये सारे काम हमारे नवजवानों के लिए सबसे ज्यादा रोजगार लाने वाले काम है सबसे ज्यादा रोजगार कें देख भलाहएं अजल्शत सेक्टर में अभूत पुर्वर उच्छा लाया है हमारे देश में ये ग्रोथ और तुरियम सेक्टर ऐसा है जिसमें कम से कम पुंजी निवेश में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने वाला उसर है और सामाने से सामाने विक्ति को भी ये रोजगार देने वाला उसर है स्वारोजगार की सबसे ज़्यादा संभावनाय वाला टूरिजम ख्षेत्र है बैस वर्स में एरपोर्ट दो गुने बने भारत सिर्फ एरपोर्ट बने है सानेगी भारत दुनिया का तीसरा बड़ा दोमेस्टिक एविशन सेंटर भारत की जो एरलाइंज कंपनिया है उन्होंने एक हजार नए एरक्राप के ओर्डर दिये एक हजाम नए एरक्राप और जब इतने सारे हवाई जहाज आपरेट होंगे सारे एरपोर्ट कितने धंधंते होंगे कितने पाइलोर्स की जरूपर है कितने हमें क्रू मेंबर चाहिए कितने इंजीनियर चाहिए कितने ग्राउंड सर्विस के लिए लोग चाहिए यहने रोजगारी के एक नए ने खेत्र खुलते जा रहे हैं कि एविशन सेक्टर भारत के लिए एक बहुत बड़ा नया आफसर बन करके आ रहा है आधर नियद्र जी हमारी कोशिस नहीं है कि एकानॉमी को हम फॉर्मलाइज करने की जिशा में मजबूती से कणूम थाए युवाओं को नवकरी भी मिले सोशल सिकूरिटी भी मिले इन दोनों को ले करके और आपने जिन बातों के अधार पर हम निरने करते हैं और देश पे भी माना जाता है वह एक होता है डाटा एपी एफो का एपी एफो में जो रिजिश्टन होता है दस साल में करीप अठारा करोड नए सक्थाई बराए तो शीज़ा पैसों से जुड़ा केल होता है उसके फ्यज़ी नाम नहीं होते हैं मुद्रा लोन पाले वालों में आठ करोड लोग ऐसे हैं जिनोंने जीवन में पहली बार कारोबार अपना चुरू किया है और जब बुद्रा लोन लेता है तो खुट रोजगरी पाता है एक या दो और लोगों को भी रोजगरी देता ह जो उसका काम ऐसा हुता है हमने लाखो स्ट्रीट वेंडर्स को सपोर्ट किया है दस करोड महिला है ऐसे जी से जुडिस जैसा मैंने का एक लाख लगपती दीदी एक करोड यह अपने आप में बहुत और मैंने जैसे कहां हम तीन करोड के कारगर अधिने अध्दक जी कुछ जाकड़े हैं जो अर्तसात्री खशतनी साम़ने मानुवी भी समझता है गए 2014 यह जार्स के निर्माण में करीब करीब 12 लाग क्रोड का बजेट था 10 साल में 12 लाग क्रोड दीटै व्स यह अनल सों कि इस तर्सकेटें निर्माण के अंदर बजेट tv 34 लाग करोड 44 लेक करोड वोजगार कैसे बढ़ते हैं इससे समय जाता है आदेने देख जी इस रासी से जितनी बड़े अमात्रा में काम हुआ है उसके काण इतने लोगों को रोजी रोटी मिली है इसका आप अंदाज कर सकते हैं हम भारत को मैनिफेक्ट्रिंग का रिसर्च का इनोवेशन का अब बने ओ दिशा में देश की वासक्ति को प्रोट्षाइट कर रहे हैं वबस्ताइं विक्सित कर रहे हैं आर्थीक मदद के योजराएं बना रहे हैं आदेने अदेक जी एनर्जी के क्षेत्र में हमें मेशा में दिर पर होने की दिशा में बहुत कुछ करने के आवश्यक्ता है और हमारी कोशिश है ग्रीन एनर्जी की तरफ हाइड्रोजन को लेकर के हम बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें अभीत पुरुवन वेश उसी प्रकार के दूसरा छेत्र हैं जिसमें भारत को लीड लेनी होगी वह सेमिकंडॉक्टर पिछली सरकारों ने जितने प्रयास किये प्रयास किये लेकिन सभलता नहीं बली अब हम जिस्तिति में पहुंचे हैं मैं विश्वास से कहता हूं कि हमारे तीन दसक खराब भले हो गए लेकिन आने वाला समय हमारा है हम सेमि पुर्वन निवेश में देखना हूं और भारत दुनिया को एक बहुत बड़ा कॉंटुबिशन करेगा इन सारे कारणों से अधनिया देख जी क्वालिटी जॉप की संभावना बहुत बरने वाली है और जिसके कारण समाज में जैसे जैसे हमने एक अलग स्कील मिनिस्ट्री बनाई उसके पीछे ही तो यह है कि देश के नवजवानों को हूनर मिले और ऐसे आउसर मिले और हम इं पावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की दिसा में काम करें आदेन अधिक जी यहां महंगाई को लेकर के अब काफी कुछ बाते की गई है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ से चाहिए आनी चाहिए इतियाद गवा है जब भी कॉंग्रेस आती है महंगा कि मैं कुछ वक्ते वे इस तरज में आज कहना चाहता हूं और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूं लेकिन हो सकता है कि हमारी बात जो समझने पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किसी ने कहा था वह मैं बात में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसिबत फैली है आम जुनता उनमें फसी है यह स्टेट्मेंट अप फैक्ट किसका है यह कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल के लिए से कहा था उस समय हर किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह उस समय की बात है उन्हेंने माना खलाल के रेज़े चारों तरब महंगाई बढ़ी है अब इस वक्त कवे के 10 साल के बाद लैरुचे के शुक्त दस साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके साम पुरितों में हैं परेशानियों में हैं महंगाई की वज़य से कुस्तो लाचारी है पूरी तोर से काभू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में हाला कि वो काभू में आएगी 10 साल के बाद भी महंगा के यही गीत कही गए थे और यह किस ने कहा था फिर से यह कब देश का प्रियम रहते हैं उन्होंने बारा साल हो चुके थे लेकि हर बार महिंगाई कंट्रोल में नहीं आ रही हैं महिंगाई के काड़ा आपको मुसिबत हो रही हैं इसी के गीत गाते रहे थे अधने अधर जी अब मैं एक और भाशन का हिसा पड़ रहा हूं जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती हैं हमको ये भी देखना है कि जो भी आवशक बस्तु हैं उनकी कीमत को कैसे थामें ये किस ने कहा था हिंद्रा गांदी जी ने कहा था 1974 में 1974 में जब देश में सारे उन्होंने दर्वाइजे ताले लगा दिये थे लोकों को जैलमा बंद कर दिया था तीस परसंट बैंगाई थी तीस परसंट हाद अधर जी अपने भासर में यहां तक कहा गया था क्या कहा था आप चोंग जाएंगे उन्होंने कहा था अगर जमिन न हो कहने कुछ पैदावर के लिए जमिन न हो तो अपने गमले और कनस्तर में सबजी उगा लें यह इसी सलाएं उच्छे पद पर बैठे हुई लेक दिया करते थे जब देश में देश में महंगाई को लेकर के दो गाने सुपर हिट हुए थे हमारे देश में घर घर घाय जाते थे एक महंगाई मार गई और दूसरा महंगाई डायन खाये जा दायन खाये और यह दोनों गाने कॉंग्रेज के सासनकाल में आये आदन यद्दक जी उपी के सासनकाल में महंगाई डबल डिजिट में थी डबल डिजिट में महंगाई थी इसको नकार नहीं सकते हैं फारूपी का सरकार का तर्क क्या था जी और संबेदन सिल्टा यह कहा गया था कि महंगी आइसक्रीम खा सकते हो तो महंगाई का रोना क्यों रो रहे हो यह कहा गया था यह कहा गया था जब भी कॉंग्रेस आई है उसने महंगाई को ही मजबुच किया हादम नियंतिक जी हमारी सरकार ने महंगाई को लगाताम नियंतरण में रखा है दो दो युद्ध के बावजूद और सो साल में आए सबसे बड़े संकट के बावजूद महंगाई नियंतरण में है और हम कर पाए अधनियत देख जी है यहां पर अधनियत गुस्सा व्यक्तिक किया गया हाँ जितना हो से का उपने कठेर सब्द में गुस्सा व्यक्तिक किया गया है उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और ये गुस्सा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है कि बस्ता चार पर कि एजन्सिया एक्सेल ले रही है कि उसको लेकर भी इतना गुस्सा क्या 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 शर्दों का प्रयोक किया जा रहा है अधिन अध्यक जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था प्रश्टाचार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यहीं मांग करता रहे पगदा एक्षन लोग एक्षन लोग लोग उनका समर्थन में हंगामा करते हैं देगे इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति गुपियों के लिए गुपियों किया जाता था बाकि उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके काल सहें में क्या हुआ पीमले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज दिये हैं कांग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रूपिये के संपति जब्त की हमारे कारकाल में एडी ने एक लाग करोड रूपिये के संपति की देश का लूता हुआ माल देना ही पड़ेगा और जिन का इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के देर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखें हैं नोटों के देर होना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश नोटों के धेश डेख डेख करके चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से यूपिये सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल 10-15 लाग करोड करहार चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के गोटा ले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है डारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदने काउं आधार मोबाई उसकी ताकत हमें पहचानी है तीस लाख करोड रुपय से ज़्यादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुंचे है और अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री ने कहा था कि एक रुपया भेजते हैं पंद्रा पैसे पहुंचते हैं अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाख भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाईए पंद्रा परसंट बुष्किल से लोगों के पास पहुंचता बागी सब कहां चला जाता हादरिने अद्र जी हमने दस करोड फर्जी नाम हटाए हैं अभी लोग पूतेन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी वबस्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योजनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फर्जी नाम बंद किये जो परिशानी है ने इन चीज़ों की है फिक रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है अधर्ण यद्यजी हमने ये फर्जी नामों को हटाने से करीब करीब ती लाग करोड रूपिया फर्जी हातों में जाने से बचाए है देश के टैस्ट पेरका पाई पाई बचाना और सही काम में लगा इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधर्ण जग जी सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की जरूप है और समाज में भी जो लोग बैठे हुनको देशने की जरूप है आज देश का दुर्भाग्य है पहले तो क्लासरूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कौपी करता था तो वो भी दस दिन तक अपना भूंकी से कोई दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जीन पर सिद्ध हो चुके हैं जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए हैं आज बॉसिंग बशीन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं इसे चोरों का सारवजनी जीवन में कहा ले जाना चाहते हो देश को तुम जो सजा हो चुकी है और क्यास पर आरोब जो है उनके लिए तो आप जोसुख करते हैं लेकिन जो बुनासित हो चुका जो सजाकार चुके हैं जो सजा कांट रहे हैं ऐसे लोगों का महमा मंदन करते हूं कौन सा कल्चर और देश की अभावी पीड़ी को क्या प्रेमा देना चाहते हूं कौन से रास्ते हैं और ऐसी कौन से आपकी मजबूरी है और ऐसे लोगों का महमा मंदन किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्विधान का राज है जहां लोग कंत्र है मानिय दजी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती हैं यह लोग लिख करके रखे हैं यह जो महमा मंदन का काम चल रहा है उनका वह अपने अपने ही खात्मे की चिठी पर सिगनेचर कर रहे हैं लोग आजनिय देख जी जांच करना कि एजेंसियों का काम है एजेंसिया स्वतंत्र होती है और सम्विधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नयाद इसका है जज करने का काम नयाद इसका है और वो अपना काम कर रहे हैं और अध्य जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई चलती रहे हैं जिसने देश को लूटा है उनको लॉटाना पड़ेगा जिनोंने देश को लूटा है उनको लॉटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से बादा करता हूं जिसको जो अरोप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा आधनिय अध्यक जी देश शुरक्षा और सांथी का एसास कर रहा है देश द पिछले दस वर्ष की तुन्ना में शुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डाइरे में अपसिंता हुआ है लेकिन भारत की जो टर्रिजम के प्यती जीरो टॉलरंस नीती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस नीती की तरफ चलने के लिए मजबूर होना भारत की सेना है सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज भी आगए हमें हमारी सेना के परातन पर दर्वा होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिश करें हैं मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मानू के सामर्थ को देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दें इससे मेरे देश की सेना डिमर्लाइज होगी यह सपनों में कोई रहते तो निकल जाए कि देश के मुड़ को वो खतम नहीं कर सकते हैं और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाशागर कहीं से बूठती है कि देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम कि देश में अलग देश बनाने की वखालत करते हैं कि जोड़ने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पड़ा हुआ है क्या इतने टुकड़े करका है भी भी आपके मन को समाधान नहीं हुआ है देश के इतने टुकड़े कर चुके हो आप और टुकड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे आदानिय अद्धिक जी इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा कशी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूतपुर्व अभिकास की चर्चा हो रही है और गर्व के साथ हो रही है परियतन लगातार बढ़ रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहां पुरा वि सेमेंटी को लेकर के कैसा हुआ बना के रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के समझ से किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बारत के समिधान के अंदर इस प् मुल में उनकी ये सोचती और उसी का प्रणाम है देश को प्रणा जमु कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरूजी की गल्तियों का बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है आदनीय अध्य जी वह भले गल्तिया करके गये लेकिन हम मुचीबते जिल करके भी गल्तियों सुधाने के लिए हमारी कोशिच जानी रखे हुआ हम रूकने वाले नहीं है हम देश के लिए काम करने के लिए निकले हुए लोग है हमारे लिए नेशन फास्ट है आदेनीयों देख जी, मैं सभी राजनितिक जलों के नेताओं से आगरे करूँगा, सभी मानने सदोस्वें से आगरे आगरे करूँगा. मैं भारत के जीवन में बहुत बड़ आउशर आयाaaa कु बैश्वित प्रिभेश में भारत के लिए प्रगारों कि एक नई आत्मय जवास के साथ अगे बढ़ने का उसर आया है कि राजनिती के अपनी जगापे होती है औरोप्र अपनी जगह पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है और इसलिए आगे मैं निमंस्तर देता हूँ आपको कंदस दे किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़े हैं राजविती में किसी भी जगह बे रहते हुए भी राष्ट ने देर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावट नहीं आदे आप इस राह को मत शुआ हूँ हुशर के अंदर पूंप को भुनाने के लिए आपका साहत हैं मैं आपका सयोग चाहता हूं कि 140 करोड़ डेश वास्चेव जिन्द्घी को और समरुद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए, लेकिन अगर आप सांथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप लिख करके रखिए आपके हर ईट को मैं विखसीद भारत की नीव मजबूत करने लिखा मुगा गाड़ देश को उस समरुद्ध की और लेगे जाएंगे जितने पत्थर उचालने उचाल लिजीए आपका हर पत्थर essa me हुआ प्थर को और काम में ले लोगा ये भी मैं आपको दिशवाद रात हुआ है हादरने दग जी मैं जानता हूं साथियों की तकलिफ हैं जानता हैं लेकिन वो जो कुछ भी बोलते हैं मैं दुखी नहीं होता है और दुखी होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ ये नामदार है हम कामदार है और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही पड़ता है तो नामदार कुछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जन्मदात अधिकार मिले हुए हैं और हम कामदारों को सुनना होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाते पुस्तावान नेगे आधनियर ज्यक्ति के लासQ करने के लिए भोलने क्यातुक्ति जा इसे, को समर्थन देते हुए, धन्यवात् प्रस्ताव पर आभार व्यक्चा करते हुए, मेरी वानी के जिरान देचाऊंग देचा